दोस्तों and welcome to the channel. दोस्तों आज हमारा बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है जिसे हम कहा, कहा जाता है magnetic fields of electric current, magnetic fields due to electric current का moving coil galvanometer. Moving coil galvanometer का मतलब होता है एमसीजी, और ये torque का जो हमने पिछला एक्सप्रेशन देखा था उसका एक्सटेंशन है दोस्तों। और ये आपके एग्जाम में 100% आएगा। ये आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट इंस्ट्रूमेंट है पढ़ने के लिए, क्योंकि ये अप्लाइड बेस स्ट्रक्चर है। तो moving coil galvanometer it is one of the most important questions of 2021। इसे शांति से देख लीजिए, बहुत आसान है। अगर आपको torque के बारे में पता है, torque की वैल्यू हमारी क्या आई थी, एक बार फिर से रिपीट करते हैं। Torque acting on magnetic coil which is rotating in a uniform magnetic induction, it is given by N B I A, where N is considered to be number of turns, B is considered to be magnetic field, I is considered to be electric current and A is considered to be area of that particular coil. अगर ये है तो हमें अब एक इंस्ट्रूमेंट तैयार करना है जिसे कहा जाता है एमसीजी। एमसीजी यानी galvanometer ही होता है। नॉर्मल galvanometer के दो टाइप होते हैं बेटा, एक पिवोटेड टाइप, एक होता है moving coil टाइप। तो हमें moving coil टाइप galvanometer पढ़ने के लिए है, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर है। अब एमसीजी यानी क्या, एमसीजी यानी क्या, ऐसा इंस्ट्रूमेंट जो कन्वर्ट हो सकता है एमीटर में भी और वोल्ट मीटर में भी। पिछले सिलेबस में इसको कन्वर्ट करने के भी टॉपिक बहुत रहते थे कि convert MCG into ammeter and convert MCG into voltmeter, लेकिन अब इस सिलेबस में शायद से उन्होंने क्या कर दिया, उसे ड्रॉप कर दिया है और सिर्फ हमें एमसीजी को समझ लेना है कि एग्जैक्टली काम कैसे करता है। जो हम एक बार अब मैं बताता हूं आपको, हम हमारे क्वेश्चन पे जाते हैं। कंस्ट्रक्ट हमने क्या किया, मैंने क्या किया है, मैंने टेक्स्ट बुक से थोड़ा सा अलग फैक्टर में इसे लिखा है कि principle, construction एंड working, ऐसे 3 मार्क के लिए 3 स्टेप्स हम लिखेंगे जो हमें मार्क्स मिल, मार्क्स मिलने के लिए क्या हो जाएगी, आसानी इसमें हो जाएगी। तो सबसे पहला स्ट्रक्चर होता है बेटा principle का। बेटा principle क्या है, आप डायग्राम देखते रहिए बाजू में, इसमें से हम principle को भी समझ लेंगे और हमारे क्या, क्या समझ लेंगे, हम हमारी स्ट्रक्चर को भी समझ लेंगे। देखिए बेटा, N, N is said to be N, N हमारा है नॉर्थ पोल, एस हमारा क्या है साउथ पोल। अब north pole to south pole यानी ऐसे इस डायरेक्शन में ये कौन सी फील्ड जा रही है, मैग्नेटिक फील्ड जा रही है। मैग्नेटिक फील्ड ऐसी अगर जा रही है तो उसमें हमने क्या कर दी, ऐसी coil रखी है बेटा, ऐसी समझ लीजिए ये coil है, वो हमने ऐसी नहीं रखी, ऐसी coil रखी है। और इस डायरेक्शन से कौन सी फील्ड जा रही है, मैग्नेटिक फील्ड क्या हो रही है, जा रही है। आपको समझ में आ रहा है? एक बार क्लियर फिर से हो जाए कि इस डायरेक्शन से मेरे हाथ जिस तरफ मुंह हो रहा है, मेरा लेफ्ट हैंड, उस तरफ क्या फील्ड है, मैग्नेटिक फील्ड है, और मोबाइल रखा है उस तरफ कौन सी फील्ड है, electric फील्ड है। यानी ऐसी डायग्राम बनी है।
ओके, तो ऐसा है, लेकिन हम इसे ऐसा कंसीडर करेंगे। अब मेरा हैंड जो इंडिकेट कर रहा है ये, ये this is our magnetic field and this is our electric field. ऐसी coil में क्या हो रहा है, मूव हो रहा है। ओके, समझ में आ रहा है आपको? तो अब आप देखिए coil को होगा क्या, coil पे इस साइड पे और इस साइड पे जो फोर्स एक्ट होगा वो एक दूसरे को क्या कर लेगा, बैलेंस कर लेगा, और हमारी coil ऐसी रोटेट होगी। ओके, ऐसे ऐसी coil क्या हो जाएगी, रोटेट हो जाएगी। ओके, अगर coil ऐसे रोटेट होगी बेटा तो इस पे क्या एक्ट हो रहा है, torque एक्ट हो रहा है, ऐसा हम कह सकते हैं। क्या एक्ट हो रहा है, torque एक्ट हो रहा है। और इस torque को लेके, इस torque को लेके ये एच के बाद, एच हमारा सबसे इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर है, इस पे, उस पे तो मैं construction के टाइम पे बात करूंगा, लेकिन ये जो torque एक्ट होता है that is our principle, वो है when a current carrying coil is suspended in a uniform magnetic field, यानी ये यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड इधर जा रही है, उसमें हमने current रख दिया, current carrying coil रख दी। When a current carrying coil is suspended in a uniform magnetic field, a torque acts on the coil. Coil पे क्या, क्या, क्या एक्ट होगा, torque एक्ट होगा, and this torque will tend to rotate the coil so that magnetic flux through the coil is maximum. यानी थीटा कितना, 90 डिग्रीज होगा, और ये torque क्या करेगा, coil को रोटेट करने की कोशिश करेगा। समझ में आ रहा है बेटा? ये principle है। principle क्या है, when current carrying coil is suspended in uniform magnetic field, torque acts on it. हम इस principle को एक स्ट्रक्चर में ऐसा भी लिख सकते हैं, अगर current ज्यादा होगा तो रोटेशन भी कैसा होगा, ज्यादा होगा। ये भी आप लिख सकते हो। ये पिछले साल को था कि current अगर ज्यादा होगा तो रोटेशन भी कैसा होगा, ज्यादा होगा। This is the basic structure. तो principle आपको समझ में आ रहा है? principle क्या है? If in a current carrying coil is suspended in a uniform magnetic field, torque acts on the coil. This torque tends to rotate the coil so that magnetic flux through it maximum. Magnetic flux through it is considered to be maximum, यानी coil क्या होगी, रोटेट होगी। अब इस principle को लेके आप डायग्राम को समझने की कोशिश कीजिए। डायग्राम को मैंने construction के तौर पे लिख दिया है। construction क्या है? सी इज आवर coil, इसके अंदर सॉफ्ट आयरन कोर होगा, जिसे हम समझ लीजिए, ऐसा मैं उसे थोड़ा सा रफली ब्लैक समझ लीजिए, ग्रे कलर से पेंसिल से करना हो चाहिए था कि ये सॉफ्ट आयरन कोर अंदर का होगा। आ, आपने दिवाली में कभी बॉम्ब फोड़ा होगा ना, सुतली बॉम्ब होता है, तो सुतली बॉम्ब पे कैसे है, अंदर के त-, अंदर के एक डिबिया होती है, छोटी सी एक डिबिया होती है, और उस डिबिया में बारूद भरा हुआ होता है। तो समझ लीजिए वो जो अंदर की डिबिया है that is our soft iron core, और उस पे जो सुतली बांधी हुई है that is the number of turns of a coil. यानी अंदर यहाँ पे सॉफ्ट आयरन कोर है और coil उस पे क्या कर दी है, रोटेट कर दी है, ऐसी मोबाइल के जैसी समझ लीजिए। बहुत सारे एन नंबर ऑफ टर्न्स। अब नॉर्थ पोल साउथ पोल यानी मैग्नेटिक फील्ड इधर जा रही है। ओके, तो देखिए बेटा इस तरफ जा रही है मेरी मैग्नेटिक फील्ड ब्लैक कलर की। ओके, ब्लैक कलर से जा रही है मैग्नेटिक फील्ड, और ये रेड कलर की अंदर मेरे पास क्या है, coil है।
समझ लीजिए एक बार मैं बहुत ही आसानी से समझा रहा हूं। ब्लैक कलर की है मैग्नेटिक फील्ड, रेड कलर की है coil. अब देखिए इस coil में ये जो ऊपर का आर्म है और ये जो नीचे का आर्म है जिनमें current फ्लो हो रहा है, इनका एंगल कितना डिग्री बन रहा है? बी और आई का एंगल कितना डिग्री बन रहा है? जीरो। ये जो ऊपर का आर्म है और नीचे का आर्म है बन गया जीरो। यानी फोर्स कौन से कौन से आर्म पर एक्ट हो रहा है? एक इस आर्म पे जो बाहर की तरफ है, समझ लीजिए इस आर्म पे और इस आर्म पे फोर्स कितना एक्ट हो रहा है? जीरो। क्यों? इसका एंगल और बी का एंगल कितना हो गया है? जीरो हो गया, तो साइन जीरो जीरो। तो इस आर्म पे, इस आर्म पे फोर्स नहीं है, इसका एक फोर्स समझ लीजिए बाहर की तरफ, इसका फोर्स समझ लीजिए अंदर की तरफ, यानी ऐसा coil क्या होगी? रोटेट होगी। Coil इज रोटेटेड, समझ लीजिए अंदर की, बाहर की तरफ, ये अंदर की तरफ, coil ऐसी रोटेट होगी। अब मैं हमेशा की तरह आपको बोलता हूं कि coil जब रोटेट होगी तो समझ लीजिए क्या होने वाला है। एक coil अगर रोटेट होगी ऐसा होगा तो स्प्रिंग देखिए, या ये नीचे की तरफ स्प्रिंग बांधा है, समझ लीजिए मेरी मुट्ठी यानी क्या है, स्प्रिंग है। Coil रोटेट होती है तब उसका एक हिस्सा क्या होता है, खुल जाता है, और ये स्प्रिंग इसे फिर से वापस आती है। स्प्रिंग है ना, स्प्रिंग का एक रोटेशन क्या हो जाएगा, खुल जाएगा जब ये रोटेट होगी। और स्प्रिंग क्या प्रोवाइड करेगा, इंटरनल restoring torque प्रोवाइड करेगा। ओके, स्प्रिंग, स्प्रिंग हेलिकल ऐसा है, समझ लीजिए, ऐसा है, समझ लीजिए आप कि ऐसी स्प्रिंग है, जब ये रोटेट होता है तो एक हाथ खुल जाता है, एक, एक उसकी कड़ी खुल जाती है, और रोटेशन के लिए एच क्या प्रोवाइड करता है हमें, हेलिकल स्ट्रक्चर क्या प्रोवाइड करता है, नेसेसरी restoring torque, जो हमें इसमें क्या करने हैं, बैलेंस करने हैं। ये working भी मैंने आपको बताया। पहले construction आप देख लीजिए, C is coil, M is mirror. इन सब में मिरर का क्या काम है बेटा, मिरर से तो रीडिंग मिलेगा हमें। मिरर क्या करेगा, रीडिंग देगा। MCG consist of a coil of several turns in such a way that it can be, it can rotate freely. अंदर की तरफ ये क्या हो रहा है, रोटेट हो रहा है, freely rotate. Soft iron core is inside the coil and H is helical spring which provides necessary internal restoring torque and M is the mirror which is used to taking readings. Okay, तो ये construction हो गया। आपको एग्जाम में इतना लिखना ही पड़ेगा, तो एग्जाम में डॉट वर्ड टू वर्ड ये लिखना है, तो आप इसे स्क्रीनशॉट ले लीजिए। तो principle हो गया, construction हो गया। डायग्राम में अब इसके क्या करने वाला हूँ, पूछने वाला हूँ बेटा। डायग्राम में बस आपको ये याद रखना है कि इधर की तरफ कौन जा रहा है, हमारा मैग्नेटिक फील्ड जा रहा है, और सेंटर में कौन सी फील्ड है, electric फील्ड है। लगे तो मैं डायग्राम भी रखूंगा और इधर working लिखने की कोशिश करूंगा। इसके ऊपर एक छोटी सी डायग्राम और निकालूंगा। principle construction समझ में आ गया, चमक रहा है? तो कमेंट सेक्शन में लिख दीजिए बेटा, लाइक भी मार दीजिए, सबको बोल दीजिए कि हम क्या पढ़ रहे हैं, magnetic effects of electric current का moving coil galvanometer, जिसमें हमने principle बोला है when a current carrying coil is suspended in uniform magnetic field, a torque acts on the coil and this torque tends to rotate the coil so that magnetic flux through that coil is maximum. And construction में हमने बीच में क्या लिया, हमने बीच में ले लिया, देखें बीच में हमारे पास है coil. Coil के सिर्फ समझ लीजिए अगर मैंने इन्हें नाम दे दिया, अगर मैंने इन्हें नाम दे दिया कि ए बी सी डी, तो ए बी और डी सी इन पे फोर्स एक्ट नहीं होगा। क्यों? क्योंकि बैक, हमारा, हमारी जो मैग्नेटिक फील्ड है वो भी इसी तरफ है, तो A B C D magnetic field को कैसे है, पैरेलल है। ओके, तो फोर्स कहां पे एक्ट होगा, एक फोर्स यहां पे एक्ट होगा एफ वन समझ लीजिए, एक फोर्स यहां पे एक्ट होगा, इसे कह लीजिए एफ टू। ओके, और इसके वजह से वो क्या होगी, रोटेट होगी। आ गया समझ में? और ये जब रोटेट होगी तो इसका एक कड़ी खुल जाएगी, खुलने के बाद में वही कड़ी फिर से वापस आएगी ना, स्प्रिंग है, इसमें रिस्टोरेशन होता है, तो स्प्रिंग उसको वापस लाएगा, बाहर निकलेगा, फिर से वापस लाएगा, बाहर निकलेगा, फिर से वापस आएगा, बाहर निकलेगा, फिर से, यानी अंदर की तरफ क्या होगा, ऑसिलेशंस परफॉर्म करेगी हमारी coil ऐसे, और इसे कहा गया एमसीजी। और ये जब ऐसा हिलेगा तब इसका रोटे, इसका सब जो रिफ्लेक्शन है वो कहां पे मिलेगा, मिरर में मिलेगा। और मिरर में हम क्या लेंगे, रीडिंग लेंगे। एज current विल इंक्रीज इसका रोटेशन भी ज्यादा होगा, मिरर में उसका रीडिंग भी ज्यादा मिलेगा। current अगर कम होगा तो रोटेशन कम होगा, मिरर में रीडिंग क्या होगा, कम होगा। आ गया समझ में? तो ये इसका मजा है। तो working में देखिए क्या लिखना है, working आपको अब समझ में आ गया बेटा। देखिए बेटा working बहुत आसान होने वाला है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। टॉप व्यू एक बार हमने इधर निकाल लिया। कैसे निकाला टॉप व्यू, मैंने डायग्राम इसके लिए लिख रही थी कि अगर आप ऊपर से देखेंगे तो आपको इधर नॉर्थ पोल दिखेगा, इधर कौन सा पोल दिखेगा, साउथ पोल दिखेगा, और बीच में रोटेट होने वाली क्या दिखेगी, coil दिखेगी। अब मैं क्या कह रहा हूं आप समझ लीजिए, समझने की कोशिश कीजिए कि अगर ये coil है तो coil का एक torque एक्ट हो रहा है डिफ्लेक्शन के लिए जो एनबीआईए है, और एक torque हो रहा है इसे वापस लाने के लिए जिसे हम कहेंगे इंटरनल restoring torque. वो किसकी वजह से एक्ट हो रहा है, स्प्रिंग की वजह से। ओके, तो जितना डिफ्लेक्शन है उतना ही क्या है, रिस्टोरेशन है। समझ लीजिए एंगल का डिफ्लेक्शन का एंगल है फाई है, फाई अगर एंगल ऑफ डिफ्लेक्शन है तो हम जैसे आपको अगर पता होगा और हम ऑसिलेशंस में क्या करते थे, F restoring force is directly proportional to क्या होता था, माइनस एक्स। माइनस एक्स क्या, x is the displacement from mean position and minus sign are they are opposite. तो वैसे ही torque ऑफ रिस्टोरेशन क्या होगा, is directly proportional to minus of phi, कि फाई क्या हो गया, डिफ्लेक्शन, और माइनस साइन क्या, क्योंकि ये क्या है, रिस्टोरेशन है। तो torque of restoration of spring जो एच प्रोवाइड कर रहा है वो कितना हो गया, minus of K into phi. Okay, तो torque of deflection is equals to torque of restoration, ये हमारी कंडीशन बन गई। टेक्स्ट बुक में ये लिखना ही भूल गए हैं बराबर, ये प्रॉब्लम है। हम क्या कर रहे हैं कि the coil rotates due to torque and torque अगर रोटेट कर रहा है coil को तो torque ऑफ, ये कौन सा torque है, ये torque ऑफ डिफ्लेक्शन है।
ये जो Torque है वो Torque कौन सा है, Torque ऑफ डिफ्लेक्शन, कि जिससे हमारा coil डिफ्लेक्ट हो रहा है, और it is given by N B I A. इसको हमने पिछले पिछले प्रॉब्लम में ही क्या कर लिया, सॉल्व कर लिया था कि torque of deflection is N B I, where A is area of coil, B is magnetic field, N is number of turns and I is current. Okay, अब ये इंपॉर्टेंट लाइन हम लिख ले कि this torque is balanced by a torque due to helical spring which gives restoring torque. कि यहाँ पे स्प्रिंग है, ये खुल गई थी डिफ्लेक्शन के वक्त, अब ये वापस आना चाहती है, तो इस वापस आने में ये जो डिफ्लेक्ट हुआ है coil ये भी फिर से वैसे ही आएगा, ऐसे खुल गई थी नहीं, तो ये भी वापस आना चाहती है, तो इसे कहा गया torque due to helical spring. और Torque अगर current ज्यादा होगा तो डिफ्लेक्शन भी ज्यादा रिकॉर्ड होगा, तो Torque ज्यादा है, अगर Torque हमारे पास डिफ्लेक्शन का भी है तो एक Torque कैसा है, रिस्टोरेशन का भी है, तो हमें मिल गया N B I is equals to minus of K phi. Minus sign सिर्फ क्या इंडिकेट करता है, डायरेक्शन, इसका इसमें वजूद नहीं है, टेक्स्ट बुक में हमें माइनस साइन दिया भी नहीं है। ओके, तो माइनस साइन हम नहीं कंसिडर करेंगे, हम लिखेंगे N B I A is equals to K multiplied by phi. ये बैलेंसिंग कंडीशन आप याद रखिएगा, where K is considered to be torque constant, torque constant और K is torque constant, phi is deflection. हमें फाई क्या हो गया, डिफ्लेक्शन हो गया, फाई डिफ्लेक्शन। हमें अगर फाई की वैल्यू निकालनी है, कितना डिफ्लेक्शन हुआ है, तो phi is equals to N B I A upon क्या कह सकते हैं हम, के। यहाँ पे आपको पता चलता है कि phi is directly proportional to I. ये आपका प्रूव हो जाता है एमसीजी कि जितना ज्यादा current उतना ज्यादा डिफ्लेक्शन, जितना ज्यादा डिफ्लेक्शन उतना ज्यादा current. Okay, that means deflection is directly proportional to I. Deflection किसे प्रोपोर्शनल है, डायरेक्टली आई से। तो आपको यहाँ तक तो लिखना ही है एग्जाम में, एग्जाम में यहाँ तक लिखना ही पड़ता है। दो, दो बेसिक स्ट्रक्चर है यहाँ पे कि एक Torque क्या करेगा, डिफ्लेक्ट करेगा, एक Torque इसको डिफ्लेक्ट कर रहा है, एक Torque इसको वापस ला रहा है। जो डिफ्लेक्ट कर रहा है Torque वो Torque है एनबीआई, और वापस लाने वाला Torque कौन, Torque कौन प्रोवाइड, सॉरी Torque कह दिया मैंने, सॉरी सॉरी, तो वापस लाने वाला Torque कौन प्रोवाइड कर रहा है, एच। एच क्या है, हेलिकल स्प्रिंग है। तो स्प्रिंग उसको क्या कर रही है, वापस ला रही है, तो वापस ला रही है तो उसे क्या कह दिया, रिस्टोरेशन कह दिया। ये हमारा रिस्टोरेशन हो, तो इस रिस्टोरेशन को माइनस साइन मैंने क्यों लिखा, क्योंकि माइनस साइन लिखना हमारी मॉरल राइट है बेटा, क्योंकि वो रिस्टोर कर रहा है ना उसे, तो उसे वापस ला रहा है। वो वापस अगर ला रहा है तो हम माइनस साइन लिखेंगे। हाँ, भले ही उसे बाद में निग्लेक्ट करिए, लेकिन पहले लिखिए कि वो Torque ऑफ रिस्टोरेशन का है। तो ये तो आपको कंप्लीटली लिखना ही पड़ेगा। और Torque ऑफ डिफ्लेक्शन और Torque ऑफ रिस्टोरेशन सेम क्यों हो गए बेटा, स्ट्रक्चर बैलेंस ही रहेगा ना। तो due to balancing torque of deflection is equals to torque of restoration, N B I is equals to minus of K phi, N B K theta भी लिख लिया तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, हम कोई ना कोई तो एंगल कंसिडर करना ही है ना।
तो थीटा कंसीडर कर ली, कोई प्रॉब्लम नहीं। N B I is equals to minus K phi, N B I is equals to K phi, where हमें यहाँ से ही मिल जाता है कि I is directly proportional to phi, because N is constant, B is constant, A is constant, K is constant, तो I is directly proportional to phi. तो as current will flow it will get deflected और वो वापस भी आएगा। तो ये हो गया हमारा moving coil galvanometer. इसे लिखिए, मुझे भेजिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आने वाला है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट। इसे लिखिए, शांति से लिखिए और मुझे भेजिए, और इस पे एक एक क्वेश्चन भी देखने की कोशिश करेंगे। ओके बेटा, तो अगर आपको समझ में आ गया है तो लाइक करना मत भूलिएगा, चैनल को शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, सबको भेजिए। आपके लिए बहुत ज़्यादा हार्डवर्क करके हम वीडियो बनाते हैं, तो आप इसमें हमारे फ़ोन पे पे आप कुछ हेल्प, इकोनॉमिकल हेल्प भी हमारे चैनल को क्या कर सकते हैं, कर सकते हैं। फ़ोन पे का नंबर आपके पास है, व्हाट्सएप का जो नंबर है वही फ़ोन पे का नंबर। ओके, तो चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए बेटा, और मैं पढ़ाता रहूँगा, आप पढ़ते रहिए। Thank you very much.